बजा CT100 125X, एक्स्ट्रा कड़क यहाँ पर देखिए यह कुछ इस तरह से फ्रंट से दिखने वाली है, फ्रंट से इसका जो लूख है ऐसे आने वाला है और राइट प्रोफाइल कुछ इस तरह से बन जायेगा 11 लिटर के कैपेसिटी का फ्यूल टेंक रखा गया है और माइलेज आपको 60-65 के आसपास का मिल जाने वाला इस बाइक में और बात करें हम इसका उन रोड प्राइस का जिसमें आपके सारे टैक्सेस इंक्लूड़ेड है, इंसुरेंस अगरा भी हो जायेगा और उसके साथ में जो इसका रोड पर प्राइस पढ़ने वाला है यह आपको पढ़ेगा 97,000 रुपीज और अब भी इस पर 4,000 का डिस्काउंट चल रहा है डिलर की तरफ से तो आपको अन रोड पढ़ेगा 93 में, तो मतलब 4,000 का आपको फायदा हो जाने वाला है तो हमने 360 डिग्री व्यू देख लिया, अभी हम लोग इसके फीचर डिटेल को देखते है प्रंट से देखेंगे टॉप से, तो कुछ ऐसा इसका लूग आने वाला है अभी हम लोग इसके फीचर डिटेल को देख लेते हैं, तो यहाँ पर आपको मिलने वाला है डेरे लाइट, डेरनिंग लाइट जो की टॉप पर रखा गया है हाई सेक्रिटी नंबर प्लेट आजाएगा, विंड वाइजर आपका जो है, यह फाइबर के साथ में दिया गया है और फ्रंट मडगार कुछ इस तरह से फूल लेंध के साथ में आने वाला है, यहाँ पर देखें, कुछ ऐसा इसका मडगार देखेंगा, मडफलैब के साथ में आ रहा है फ्रंट में डिस्क ब्रेक है और पीछे में ड्रम ब्रेक मिलेगा, इस्तमाल किया गया है, 17 इंच इसका रेडियस है, टूबलेश टायर इस्तमाल किया गया है और दूसरे फीचर को देखते हैं, तो यहाँ पर बेली पैन देखेंगे, जो कि कुछ इस तरह से है, स्प्लिट में आने वाला है, और मेटेलिक है, और कंपनी फिटेर आपको मिल जाएगा, यह लेक गाड़ा और लेक गाड़ पर भी यहाँ पर बच्चे होगरों को सपोर और यहाँ पर जो इसका इंजन है, 125cc का है, ब्लै कलर से इसको माउंट कलर में इसको रखा गया है, और माउंटिंग देख लिए कुछ इस तरह से, इलेक्टानिक के साथ साथ की के स्टार सिस्टम, फोट्रेस जो है कुछ इस तरह से दिखने वाला है, सैलेंसर यहाँ पर द दिखेगा, और रियर टायर थोड़ा सा वाइड हो जाएगा, फ्रंट टायर के कंप्रिजन में, और विल का जो साइज है, रखा गया है, 17 इंच, आगे और पीछे दोनों का 5 स्पोक्स के साथ में आने वाला है, और यहाँ पर इसके सिटिंग आरेंजमेंट को देख लिजे हैं, मतलब उसमें भी आपका कोई बैलेंज जो है, वो नहीं जाएगा, तो यह भी एक अच्छा है, यह उटिल्टीज, बॉक्स होगर, यह आपको डिलोरी बॉक्स होगर रखना है, तो आराम से रख सकते हैं, और रियर जो टेल लाइट है, कुछ इस तरह से दिखने वाली टो ब्लैक् एंड ब्लैक शिल्वर ब्लैक कलर है, और औ가 उस पर जो ग्रेफिक्स है, यह आने वाला ईसल्वर ग्राइट व्ल्रेय। और यहां पर इसके मीटर कंसोल को देख लेते हैं तो स्प्लिक में इसका मीटर कंसोल रखा गया है स्पीडो मीटर और यहां पर फ्यूल गेज कुछ इस तरह से दिखेगा और इसमें आपको मिलने वाला है चार्जिंग पोर्ट यदि आपको दिन बर बाहर हैं तो उसके लिए भी काम हो जाएगा और लेट साइड में चार कंट्रोल स्विचेश और राइट साइड में आपको यह दो कंट्रोल स्विचेश मिल जाएगा रियर मेरर जो है कुछ इस तरह से दिखने वाला है तो काक्य अट्रेक्टिव बाइक है और प्राइस आप देखिए तो 93,000 एक लाग से कम हो रहा है ऐसे बहुत कम बाइक है जिनका प्राइस जो है एक लाग से कम पड़ता है तो मिलते हैं नेक वीडियो में मैं आप लोगो झाला है तो